कर्मयोग क्या है? ये एक बहुत ही सुंदर सिद्धांत है जिसको बिरला ही समझता है, किंतु संपूर्ण विश्व में ये कर्मयोग ज्ञान की देन हमारे वैदिक ग्रंथों में ही है। कर्म प्लस योग, अर्थात हम अपने सांसारिक कर्तव्य भी करें, समाज के प्रति अपनी duty भी करें एवं मन को योग में भी रखें। वो मन चिंता, शोक, टेंशन, भय, काम, क्रोध, लोभ, मोह इत्यादि से रहित भगवत चिंतन, दिव्य भाव संपन्न रहे। तो कर्म करते समय जब हमारा मन योग की अवस्था में बना रहे, जमा रहे, उसे हम कर्म योग कहेंगे। इस पर हमने हल्का सा टच किया था पिछले एपिसोड में, आज हम डिटेल में जाने वाले हैं। मुंडकोपनिषद कहता है, द्वा सुपर्णा सयुजा सखाया समानम वृक्षम परिखस्व जाते तयोरन्यः पिप्पलम स्वाद्वत्यनश्नन्यो अभिचाकशीति। ये वेद मंत्र कह रहा है कि एक वृक्ष है, उसमें दो पक्षी बैठे। पहला पक्षी फल खाने में तल्लीन है, दूसरा पक्षी उसका मित्र है, वो नोट कर रहा है, इंटरफियर नहीं कर रहा। तो पहला पक्षी कभी मीठा फल खाता है, सुखी होता है, कभी कड़वा फल मिलता है, दुखी होता है। प्राय कड़वे खट्टे फल ही उसे मिलते। वो अपने मित्र से अपरिचित, उसके प्रति पीठ किए हुए। यदि किसी प्रकार से वो अबाउट टर्न करके मित्र की ओर घूम जाए, उसके सब दुख समाप्त हो जाए। ये वृक्ष और पक्षी कौन है? वेदों ने शरीर की उपमा देते हुए उसे वृक्ष के जैसे बताया, और उसके अंदर बैठे हुए दो पक्षी हैं, जीवात्मा जो हृदय में रहता है और उसके पिता परमात्मा जो सब के साथ रहते।
जीवात्मा इस शरीर में कर्म करने में व्यस्त है और कर्मों का फल भोगता है। कर्म प्रधान विश्व करी राखा, जो जस करई सो तस फलू चाखा। अब प्राय कड़वे फल मिलते हैं, वो जीव दुखी है। परमात्मा देखता जा रहा है, इंटरफियर नहीं कर रहा है। जैसा कर्म किए वैसा फल पालो। अब जीव बस भगवान से जो विमुख है सन्मुख हो जाए, उसकी सब समस्याएं मिट जाएं। सन्मुख होने का मतलब अपनी चेतना को बदल देना। हम लोग जो सोचते हैं मैं अकेला हूं, मैं जो करता हूं कोई नहीं जानता, इसको बदल दें। मेरे भगवान सदा मेरे साथ में हैं, वे सब देख रहे हैं, मेरे साक्षी हैं एवं मेरे रक्षक हैं। तो इससे हमारे चेतना की बाईपास सर्जरी हो जाएगी। देखिए, हम सब लोग प्राय मंदिर में जाकर भगवान की उपस्थिति को मानते हैं, प्रणाम करते हैं, झुकते हैं, कोई पृथ्वी पर अपना सिर रख के प्रणाम करता है, तो मंदिर में हमें फीलिंग होती है कि भगवान है, किंतु मंदिर से बाहर निकले यहां तो कोई भी नहीं है। तो उस फीलिंग को चेंज करना है। वो भगवान सब जगह है, संपूर्ण विश्व ही उसका मंदिर है और वो सदा हमें देख रहा है। ऐसे भाव को हम उत्पन्न करें। तो कैसे उत्पन्न होगा, ये प्रश्न है। अब श्री कृष्ण ने तो गीता में कह दिया, सर्वेषु कालेषु मामनुस्मर युध्य च, ये कर्मयोग। अर्जुन तू क्षत्रिय है, अपना कार्य कर, युद्ध करना, और सर्वेषु कालेषु मामनुस्मर, हर समय मेरा चिंतन भी कर। तो ये योग प्लस कर्म दोनों मिले कर्मयोग हो गया। कर्मयोग क्या है? मन यार में, तनकार में। तो ये कर्मयोग का हम अभ्यास कैसे करेंगे? कार्य करते समय हमारा मन भगवान में कैसे बना रहे, इसके लिए एक युक्ति दी है जगत गुरु श्री Kripaluji Maharaj ने। वे कहते हैं भगवान की उपस्थिति का अभ्यास करो। मान लो आप ऑफिस गए, अब अपनी सीट पर बैठे, कार्य प्रारंभ करने जा रहे हैं, वो तो आप करेंगे ही, किंतु एक क्षण रुक जाइए।
और सोचिए, ये सामने जो खाली कुर्सी है, इस पर मेरे श्याम सुंदर बैठे हुए। आप अपनी चेतना में श्याम सुंदर को स्थापित कर दिए। श्री कृष्ण, आप बैठिए, आप मेरे साक्षी हैं और आप देखिए मैं क्या करता हूं। बस अब हमें लगेगा ये कार्य हम अपने लिए नहीं, भगवान के लिए कर रहे हैं। ऑटोमेटिक ये सब भाव बदल जाएंगे। ये संसार मेरे उपभोग के लिए नहीं, भगवान इसके मालिक हैं। सब जिनसे मैं व्यवहार करता हूं इनके हृदय में भी भगवान है। कर्तृत्वाभिमान, मैं करता हूं, ये भी मिट जाएगा। मैं भोगता हूं, ये भी मिट जाएगा। बस भगवान की उपस्थिति को फील करने से, यत् कृतम यत् करिष्यामि तत् सर्वं न मया कृतम त्वया कृतम तु फलभुक् त्वमेव मधुसूदन। अब आप जब कार्य करने लगे, स्वाभाविक है भगवान को भूलेंगे। चिंता मत करें, एक घंटे बाद अपने कार्यों को फिर एक क्षण रोक दीजिए, अपने को रिकलेक्ट कीजिए, भगवान बैठा है, देख रहा है। ऐसा एक एक घंटे के बाद अभ्यास करें और जब वो अभ्यास सिद्ध हो जाए तो समय को कम कर दे, आधे आधे घंटे के बाद अभ्यास करें। करते करते धीरे धीरे भगवान की उपस्थिति निरंतर होने लग जाए। इसकी तुलना मैं क्रिकेट से करता हूं। देखिए, जब भारत का क्रिकेटर वो विराट कोहली आदि जब बैटिंग करने के लिए उतरते हैं मैदान में, तो सर्वे कर लेते हैं कि विरोधी कप्तान ने 11 फील्डर्स को कहां सजा के रखा, क्योंकि वो फास्ट बॉलर की बॉल आधे सेकंड से कम समय में 22 यार्ड को क्रॉस करेगी। उस समय टाइम नहीं होगा देखें कि साहब मिड ऑफ था कि नहीं था। तो वो एक्सपर्ट टेस्ट प्लेयर सबको मन में रखता है, जैसे बॉल आती है वो उसको कट कर देता है और सब चिल्ला रहे हैं कि इसने मिड ऑफ और लॉन्ग ऑफ के बीच में से बॉल को निकाल दिया है, वो बाउंड्री को पार कर रही है, 4 रन। तो उसने क्या किया कमाल, 11 खिलाड़ियों को अपने मन में रख के खेला। श्री कृष्ण कहते हैं भाई कर्मयोग तो क्रिकेट से भी आसान है, 11 नहीं, बस मुझे अपने मन में जमा लो और जो करते हो मेरे लिए करो, ये हो जाएगा कर्मयोग। तो कर्मयोग को हमने आज समझा। गीता ने बुद्धि योग भी बताया है, वो क्या है हम इस श्रृंखला के अगले एपिसोड में जानेंगे।